Delhi अपने भाग्य पे आंसू बहा रही थी और फिर दिल्ली अपने भाग्य पे आंसू बहा रही है। आज मैं जब आपके समक्ष बैठा हूं कुछ जानकारियां लेकर के, तो दिल्ली की नई मुख्यमंत्री कुर्सी पे बैठ रही हैं, मगर ये बहुत ही दुखद एक दृश्य हमको देखने को मिला। आपने भी देखा होगा कि मुख्यमंत्री के बगल में एक खाली कुर्सी रखी गई है। अब पता नहीं कोई आत्मा भी चलाएगी दिल्ली को या क्या है, ये हमारी समझ के बाहर है। मैं खाली कुर्सी को देख करके मेरे मन में एक बहुत बड़ा विचार आ रहा है कि ये संविधान का बहुत बड़ा अपमान है। संविधान मुख्यमंत्री के अंदर वो सारी शक्ति देता है जिसको एग्जीक्यूट करना मुख्यमंत्री की सबसे परम, सबसे बड़ी जिम्मेदारी होती है। लेकिन हमारी दिल्ली की तीसरी महिला मुख्यमंत्री Atishi जी ने बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी के संविधान को धता बता दिया कि वो मुख्यमंत्री तो है लेकिन नहीं है, वो मुख्यमंत्री के रूप में जिम्मेदार नहीं है।
क्या घोर कलयुग आ गया। हर रावण अपने आप की तुलना राम से कर रहा है। केजरीवाल की भगवान श्री राम से तुलना हिंदू धर्म, सनातनी परंपरा और साक्षात प्रभु श्री राम का अपमान है। एक दारू प्रेमी, एक शराब प्रेमी, एक दारू के भ्रष्टाचार में आरोपी व्यक्ति की भगवान श्री राम से तुलना भगवान राम के विशाल स्वरूप और विशाल चरित्र का अपमान है। और ये कौन कर रहा है तुलना? कॉमरेड Atishi मार लेना। कॉमरेड Atishi मार लेना जी, हिंदू धर्म और सनातनी परंपराओं का अपमान करना बंद कीजिए। और रही बात कुर्सी की, दिल्ली के मुख्यमंत्री की कुर्सी किसी व्यक्ति की कुर्सी नहीं होती। दिल्ली के मुख्यमंत्री की कुर्सी दिल्ली के लोगों की कुर्सी होती है, दिल्ली के लोकतंत्र की कुर्सी होती है, भारत के संविधान की कुर्सी होती है। वहां पे किसी व्यक्ति का नाम नहीं लिखा हुआ।
देखिए, मुझे भारी ऑब्जेक्शन है इस बात का कि एक ऐसे व्यक्ति जो भ्रष्टाचार के मामले में जेल रहकर आया है, उसको मर्यादा पुरुषोत्तम राम से कंपेयर किया जा रहा है। जहां तक दिल्ली की राजनीति की बात है, Atishi जी ने आज हद कर दी है और जो रही सही उम्मीदें लोगों को इस सरकार से थी, वो पूरी तरीके से आज कहीं ना कहीं धूमिल होती नजर आ रही है। जिस तरीके से Atishi जी ने स्वयं अपने आप को एक डमी मुख्यमंत्री के रूप में पेश किया है, तो मुझे कोई उम्मीद अब बची नहीं है कि देश की जनता, delhi की, विशेष रूप से delhi की जनता जो ये आस लगाए बैठी थी कि कुछ सरकार जो है वो आगे बढ़ेगी, कुछ उनकी समस्याओं का समाधान करेगी।
देखिए, ये उनका अंदरूनी मामला है, क्या करें, लेकिन ये पहली बार मैं देख रहा हूं कि एक खाली कुर्सी रखकर बराबर की कुर्सी पर वो बैठी हैं बहैसियत मुख्यमंत्री। तब तो इस खाली कुर्सी को भरने में 14 साल लगेंगे। अगर वो यही बताना चाहती हैं कि वो भरत की तरह राम का इंतजार कर रही हैं, तो ये कुर्सी आने वाले चुनाव में नहीं भरी जाएगी। फिर तो 14 साल के बाद वो सोच सकती हैं कि ये कुर्सी भरी जाएगी, और 14 साल के बाद कौन जीता है तेरी जुल्फ के सर होने तक।
मर्यादा रखने के लिए अयोध्या छोड़ के गए थे। केजरीवाल जी की उनसे तुलना करना, मैं इस बारे में कुछ कहना भी नहीं चाहता, बड़ी शर्म आती है इस तरीके की सोच आम आदमी पार्टी रखती है। और मैं Atishi को एक चीज कहना चाहता हूं कि भरत जी ने नंदीग्राम में अयोध्या के बाहर बैठ के चरण पादुका रख के राम जी का इंतजार करा था। शत्रुघ्न जी ने अयोध्या को चलाया था। अगर वाकई में Atishi जी इस बात में अगर बिलीव भी करती हैं तो उनको सचिवालय के बाहर बैठ के केजरीवाल जी का इंतजार करना चाहिए और सही रहेगा कि वो तिहाड़ जेल के बाहर बैठे कि बहुत जल्द वो वहां जाएंगे। किस तरीके से कोई व्यक्ति एक शराब माफिया से लिप्त व्यक्ति की तुलना श्री राम से कर सकता है? क्या ये ओछी राजनीति अरविंद केजरीवाल जी करना चाहते हैं?